हेलो फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज हम करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका 527 है, तो 527 आपका देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है आपके पास, धामी गोलीकांड में कितने लोग मारे गए थे? धामी गोलीकांड में आपके दो लोग मारे गए थे। कब हुआ था ये आपका? 16 जुलाई 1939 को आपका धामी गोलीकांड हुआ था। कितने लोग मारे गए थे? दो लोग मारे गए। धामी गोलीकांड का जो नेता कौन था? आपका रिपीट हो जाएगा, रेगुलर है उनको तो याद हो गया होगा। धामी गोलीकांड का जो आपका नेता था वो था आपका भागमल सोरठा, तो आपने याद रखना है भागमल सोरठा था आपका धामी गोलीकांड का नेता। और इसके अलावा अगर बात की जाए धामी गोलीकांड का जो मुख्य आरोपी कौन था, तो वो था आपका दिलीप सिंह, जो राजा दिलीप सिंह है वो इसका मुख्य आरोपी था। कितने लोग मारे गए थे इसमें? दो लोग मारे गए थे, आपने ध्यान रखना है। आर्य राजा दिवोदास ने शांबर को पहाड़ी से गिराकर मारा। तो देखिए आर्य राजा, आर्य राजा कौन थे? आपके दिवोदास थे। दूसरी ओर किरात थे आपके। ये शांबर को किसने पहाड़ी से गिराकर मारा था? तो ये आर्य राजा दिवोदास ने शांबर को पहाड़ी से गिराकर मारा था। इसके अलावा जो इनके बीच जो मध्य युद्ध हुआ था कितने वर्षों तक चला था? 40 वर्षों तक ये चला था। ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है, तो आपको पता होना चाहिए। मई 1929 में शिमला में कांग्रेस का पहला प्रतिनिधि संगठन बनाया गया। ये मैंने आपको कल पिछले कल भी ये बताया था कि 1929 में 21 में आपके क्या है, महात्मा गांधी शिमला आए थे। कहाँ रुके थे? शांति कुटीर भवन में रुके थे आपके समर हिल में। तो उन जब वो आए थे उस समय क्या था, कांग्रेस का पहला प्रतिनिधि संगठन बनाया गया था उनके आने पे। इसके अलावा क्या है, जब ये सम्मेलन संगठन बनाया गया, प्रतिनिधि संगठन बनाया गया, उसका जो अध्यक्ष है, पहला अध्यक्ष किसे चुना गया? तो ये चुना गया था मौलवी गुलाब महमूद। तो आपने याद रखना है किसे चुना गया था, ये आपका मौलवी, शायद आपको स्क्रीन पे ना दिखे इसलिए मैं लिख देता हूँ, मौलवी मोहम्मद आपने याद रखना है, गुलाम बेशक आपसे याद ना रहे। मौलवी मोहम्मद को कांग्रेस का पहला अध्यक्ष बनाया गया था जब शिमला में आए थे आपके महात्मा गांधी 1921 में। इसके अलावा आपको मैंने पिछले कल की वीडियो में काफ़ी डिटेल में बताया है महात्मा गांधी से रिलेटेड जो फैक्ट थे आपके, अगर आपने नहीं देखी तो एक बार जाकर ज़रूर देख लीजिएगा इससे पिछला पार्ट। इस वीडियो में हम कवर करेंगे हज़ार प्लस क्वेश्चन, अगर आप पहली बार है, बाकी जो रेगुलर है उनको तो सभी को पता ही है। क्वेश्चन देख लेते हैं अगला, इरविन गांधी समझौते पर हस्ताक्षर के लिए गांधी जी शिमला कब आए थे? देखिए गांधी इरविन समझौता हुआ था, कब हुआ था? ये आपका 5 मार्च 1931 को। तो आपके जितने भी ये नेशनल मूवमेंट है या फिर आपके जितने भी समझौते हैं, किसी के साथ भी एग्रीमेंट है, एक क्वेश्चन आपका इससे एक से दो क्वेश्चन, हालांकि दो से तीन क्वेश्चन भी इसमें कई बार पूछे जाते हैं, तो आपको ये सारे आने चाहिए। Indian national movement के ऊपर मैंने 2 से 3 वीडियो बनाई है, मैंने आपको पहले भी बताया था, रेगुलर student है कि आप जाकर ज़रूर देखिए। आप में से एक बहुत कम बच्चे उस साइट पर गए हैं, तो आपने बहुत कम बच्चों ने देखी है। अगर आपको लगता है कि आपको Indian national movement से सारे फैक्ट आते हैं तो आप गलत सोचते हैं, क्योंकि क्वेश्चन आपसे इस तरह नहीं पूछा जाएगा कि गांधी इरविन समझौता कब हुआ था। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि गांधी इरविन समझौता किस दिनांक को हुआ गया, तो आपकी जो दिनांक है वो इम्पोर्टेंट हो जाती है हर जगह। दिनांक को कब हुआ था। इसके अलावा पूछे जाएंगे जो गांधी इरविन समझौता किस किस के बीच हुआ था, तो ये महात्मा गांधी और लॉर्ड इरविन के मध्य हुआ था। कब हुआ था? 5 मार्च 1931 को, मैंने आपको पहले ही बता दिया। इस अगर आपसे क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि इस समझौते पर हस्ताक्षर के लिए गांधी जी शिमला कब आए थे? 25 अगस्त को आए थे। तो आपने याद रखना है 25 अगस्त 1931 को। इसके अलावा आपसे अगर थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन पूछना हो तो आपसे इस तरह से भी पूछा जा सकता है, जो आपके एच एस I S या एच एस या एलाइड के जो आपके एग्जाम होते हैं उसमें कुछ इस तरह से पूछा जा सकता है कि जो गांधी इरविन समझौता है उसके पीछे क्या उद्देश्य था। तो उसके पीछे उद्देश्य था जो आपके लॉर्ड इरविन थे उनका उद्देश्य था कि गांधी जी को द्वितीय गोलमेज सम्मेलन के लिए राजी करना। अब ये द्वितीय गोलमेज सम्मेलन ये क्या था आपका, आपका जो इंग्लैंड में है एक जो सम्मेलन चलाया गया था, ये राउंड गोल राउंड टेम्पल कहा जाता है इसे, गोल राउंड कॉन्फ्रेंस कुछ इस तरह से कहा जाता है इसको इंग्लिश में। तो ये चला था आपका। इसमें जो पहला जो गोलमेज सम्मेलन हुआ था आपका फर्स्ट वाला, उसमें क्या है आपका कांग्रेस ने जो बहिष्कार कर दिया था उसका। इसके बाद जो है लॉर्ड इरविन ने गांधी जी के साथ एक समझौता किया जिसमें कहा गया कि गांधी जी को उसमें दूसरे द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस की ओर से प्रतिनिधि करने के लिए मनाया गया। तो इसका उद्देश्य था आपका जो गांधी जी को है कांग्रेस की ओर से जो है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में आने के लिए मनाना। तो एक इसमें ये पर्पस था। दूसरा इस जो है समझौते के अंतर्गत गांधी जी ने जो आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाया था, नमक कानून तोड़ो, इसके अंतर्गत गांधी जी को यह मना लिया गया कि इसके ऊपर जो है वो अब खुद से नमक नहीं बनाएंगे, और इस तरह से उन्होंने सविनय अवज्ञा आंदोलन को वापस लेने की शर्त भी रखी थी। तो ये कुछ पर्पस थे आपके गांधी इरविन समझौते के। इसके अलावा एक और फैक्ट याद रखना कि गांधी जी ने किस सम्मेलन में भाग लिया, तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया। ना तो वो पहले सम्मेलन में गए और ना ही वो तीसरे सम्मेलन में गए। तो एकमात्र जो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था किसने लिया था? महात्मा गांधी ने कांग्रेस की ओर से। 1934 में प्रदेश की जो मंडी रियासत है, आपने याद रखना 1934 में प्रदेश की जो मंडी रियासत ने सर्वप्रथम पंचायती राज कानून बनाया था। तो आपने ध्यान रखना है कि सर्वप्रथम जो है पंचायती राज कानून किसने बनाया था। हिमाचल की बात की जा रही है प्रदेश में, तो 1934 में किसने बनाया था? ये मंडी रियासत ने। मंडी रियासत की स्थापना किसने की, ये आप मुझे कमेंट करेंगे इस वीडियो के लास्ट में। मंडी षड्यंत्र की घटना मदर पार्टी के आपके परिणाम स्वरूप घटी है। तो क्या बोलता है कि जो आपकी मंडी षड्यंत्र घटना घटी कब घटी, एक तो आपको ये डेट पता होनी चाहिए, 1914 से 15 को मंडी षड्यंत्र हुआ था। और किस पार्टी के जो परिणाम स्वरूप घटा था ये, तो आपकी गदर पार्टी थी। तो आपने याद रखना है कौन सी पार्टी थी आपकी, गदर पार्टी के परिणाम स्वरूप आपका जो है मंडी षड्यंत्र आपका अस्तित्व में आया था या उनके परिणाम स्वरूप ये घटना घटी थी। अच्छा, मंडी षड्यंत्र से एक लेडी का नाम पूछा जाता है, उन लेडी का क्या नाम है, तो रानी खेरगढ़ी कहा जाता है। जो रानी खेरगढ़ी, ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है, रानी खेरगढ़ी का किस से संबंधित है? तो मंडी षड्यंत्र से है आपका है रानी खेड़गढ़ी का जो है संबंध। रानी खेड़गढ़ी इनका पूरा नाम था रानी ललिता देवी, इन्हें खेड़गढ़ी के नाम से जाना जाता है, तो इनका टाइटल नेम आप कह सकते हैं। हिमाचल प्रदेश के किन राजाओं ने 1911 में राज्य अभिषेक दरबार दिल्ली में भाग लिया था? देखिए, हिमाचल प्रदेश के किन राजाओं ने 1911 में जो राज्य अभिषेक दरबार हुआ था, जो दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था 1911 में, किसने किया था? आपका जो उस समय जो आपके वॉइस रहे थे कौन थे आपके? हॉर्डिंग द्वितीय। तो आपने याद रखना लॉर्ड हॉर्डिंग द्वितीय थे उस समय आपके। उन्होंने क्या करवाया था आपका जो है 1911 में दिल्ली दरबार का जो है आयोजन करवाया था। इस दिल्ली दरबार में आपके जो इंग्लैंड के जो है राजा जॉर्ज पंचम आने वाले थे। जॉर्ज पंचम के आने पर ये करवाया गया था आपका दिल्ली दरबार का। और इसमें क्या था आपका दिल्ली दरबार में क्या क्या घोषणाएं की गई 1911 में? तो एक तो आपका जो 1905 में आपका जो बंगाल विभाजन हुआ था, किसने किया था? लॉर्ड कर्जन ने किया था आपका बंगाल विभाजन। इस लॉर्ड कर्जन के जो बंगाल विभाजन को रद्द रद्द किया गया, कब किया गया? आपका 1911 में। किसके शासनकाल में? लॉर्ड हॉर्डिंग द्वितीय के शासनकाल में। अब यहाँ से हिमाचल से इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि 1911 के राज्य अभिषेक दरबार में जो भाग लेने के लिए हिमाचल से कौन कौन गए थे? तो अमर प्रकाश, विजय सेन, अमरचंद और भूरी सिंह। तो आपने याद रखना है, इन चारों के नाम आपने याद रखना है, या आपको ऑप्शन में भी दिए जा सकते हैं, या किसी तीन के नाम दे दिए और आपका जो ऑप्शन डी दे दिया ये सभी, तो आपने ध्यान रखना है। इसके अलावा 1911 से रिलेटेड एक और इफेक्ट आप याद रख सकते हैं कि जो आपकी 1911 में राजधानी बनाया गया था दिल्ली को आधिकारिक तौर पे, तो आपने ध्यान घोषणा की गई थी 1911 में दिल्ली को राजधानी, कलकत्ता से दिल्ली जो है राजधानी कब शिफ्ट की गई? 1911 में। और आधिकारिक तौर पे जो राजधानी बनी थी आपकी 1912 में। तो ये दोनों डेटें आपने याद रखना है। घोषणा हुई थी 1911 में और जो आधिकारिक तौर पे आपकी 1912 में आपकी राजधानी बनाया गया था दिल्ली को। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, गांधी जी के सविनय अवज्ञा आंदोलन में प्रदेश के किन स्थानों पर कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने भाग लिया? तो शिमला और कांगड़ा में ये दोनों ने भाग लिया था। जल्दी से नेक्स्ट देख लेते हैं, आज थोड़ा ज़्यादा लंबा समय लग गया। 1946 में सर्वप्रथम हजारा सिंह ने हिमाचल प्रदेश के पहाड़ी राज्य के निर्माण की बात की थी। तो आपसे पूछा जा सकता है कि सर्वप्रथम है किसने हिमाचल के पहाड़ी राज्यों के निर्माण की बात या प्रस्ताव रखा था, या फिर उन्होंने मांग की थी या बोल सकते कल्पना की थी। तो ये आपका है हजारा सिंह। तो आपने ध्यान रखना है, आपकी जो सर्वप्रथम मांग की थी, सर्वप्रथम पहाड़ी राज्य के निर्माण की बात की थी, तो किसने की थी? हजारा सिंह ने। तो आपने ध्यान रखना है कब की थी? 1946 को। ठियोग रियासत हिमाचल प्रदेश के बनने से पूर्व ही भारतीय संघ में मिलने वाली पहली रियासत थी। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि हिमाचल प्रदेश की ऐसी कौन सी रियासत थी जो कि जो कि भारत के जो है स्वतंत्रता से पहले ही जो आपकी उसमें संघ में मिलने से संघ में मिल गई थी। संघ में यानी कि भारत में मिलने के लिए उसने प्रस्ताव दे दिया था। तो ये थी एकमात्र ठियोग रियासत थी। इस रियासत का जो राजा कौन था ये आप खुद देखेंगे, अगर हो सके तो कमेंट भी कीजिएगा। तीस जनवरी को गांधी मेला सिरमौर के किस गांव में लगता है? एक क्वेश्चन आपका आता है कि गांधी मेला सिरमौर के किस गांव में लगता है, तो ये लगता है आपके अम्बोआ में। तो आपने याद रखना है अम्बोआ में, ये अक्सर एग्जाम में पूछा गया है। तो अम्बोआ में लगता है आपका गांधी मेला। अगर कॉम्प्लिकेटेड बनाना हो क्वेश्चन तो कब लगता है, तो तीस जनवरी को लगता है, तो ये आपने ध्यान रखना है। पौराणिक राजा पृथ्वी जिसके नाम पर पृथ्वी का नाम पड़ा कहाँ का राजा था? तो ये आपका था कुल्लू का राजा। तो आपने ध्यान रखना है पौराणिक राजा पृथ्वी है जो है जिसके नाम पर धरती का नाम पृथ्वी पड़ा, ये आपका कुल्लू का राजा था। ऐतिहासिक अवशेषों के आधार पर हिमाचल प्रदेश में मानव का बसाव किस काल में हुआ? तो अगर बात की जाए तो हिमाचल प्रदेश में मानव का जो है बसाव किस काल में माना जाता है, तो पूर्व पाषाण काल में। तो आपने ध्यान रखना है। पाणिनि काल में जो हिमाचल प्रदेश दो भागों में विभक्त था, एक त्रिगर्त गणसंघ कहलाया और दूसरा क्या कहलाता है आपका कुणिंद। तो आपने ध्यान रखना है हिमाचल को जो है पौराणिक काल में क्या जाता है, पाणिनि काल में क्या कहा जाता है कि ये दो भागों में डिवाइड था, एक त्रिगर्त गणसंघ और दूसरा था आपका कुणिंद गणसंघ। प्राचीनतम हिमालय की जानकारी सबसे पहले किस प्राचीन ग्रंथ में मिलती है? तो हिमाचल की जानकारी मिलती है आपकी ऋग्वेद में, ये भी आप ध्यान में रखेंगे। प्रदेश का वैदिक कालीन सबसे प्रसिद्ध राजा कौन था? तो ये आपका राजा सुदास था। तो आपने ध्यान रखना है प्रदेश का वैदिक कालीन सबसे प्रसिद्ध राजा कौन था? तो ये आपका सुदास था। तो आपने ध्यान रखना है। हिमाचल के त्रिगर्त गणसंघ के अधीन कितने राज्य थे? जो आपका त्रिगर्त गणसंघ दो गणसंघ में यह विभाजित था, एक त्रिगर्त और दूसरा कुणिंद, आपको मैंने बता दिया ऊपर। तो उसके अधीन कितने थे? छः। इसके अलावा अगला देख लेते, पाणिनि काल का कौन सा गणराज्य वर्तमान महासू, शिमला, नालागढ़ के राज्यों का संघ शासित प्रदेश या क्षेत्र है? तो आज का जो आपका वर्तमान का महासू है, शिमला है, नालागढ़ है, ये किस में आता था? कुणिंद में आता था, ये आपने ध्यान रखना है। श्री कृष्ण के पुत्र अनिरुद्ध का उषा के साथ प्रेम विवाह प्रदेश के किस स्थान पर हुआ? तो ये हुआ था आपका किन्नौर में। इस तरह के क्वेश्चन भी आपके देखने को मिल जाते हैं एलाइड में, तो आप इसको ध्यान में रखेंगे। फ्रांसीसी यात्री बर्नियर किस मुगल शासक के समय में हिमाचल में आया था? तो यह आया था आपके औरंगजेब के समय में। बिलासपुर राज्य के शासक जिसके शासनकाल में इतिहास के काला युग के नाम से जाना जाता है, तो आपने ध्यान रखना है कि बिलासपुर राज्य का ऐसा कौन सा शासक था जिसके जो है काल को है कालयुग के नाम से जाना जाता है, काला युग के नाम से जाना जाता है। बिलासपुर का ये राजा था, ये था खड़गचंद। तो आपने ध्यान रखना है बिलासपुर का जो राजा खड़गचंद है उसके जो है शासनकाल को काला युग के नाम से जाना जाता है।
तो मुझे लगता है आज की वीडियो के लिए काफ़ी होगा, नहीं तो काफ़ी लंबा हो जाएगा, आप बोर हो जाओगे। ठीक है, तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। अगर आपको बने रहना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हमारा टारगेट है, आपको मैंने पहले भी बता दिया, एक हज़ार प्लस क्वेश्चन तो हम करेंगे। इसके अतिरिक्त हम जो आपके अलग से टॉपिक बच गए हैं, जो मैंने आपको एलाइट के सिलेबस में बताए थे, आप में से जो एलाइट की तैयारी कर रहे हैं उन सभी को भी हम कवर करेंगे। चोटियाँ, झीलें, नदियाँ, पर्वतमालाएँ, आपका जो प्रथम स्थान कौन सा है, झीलें कौन सी है, इस तरह से परियोजनाएं कौन सी है, जितने भी आपके अलग अलग टॉपिक बनते हैं जहाँ से आपके अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो सभी कवर करेंगे हज़ार क्वेश्चन के बाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें।